अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू गोभी मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। ये एक मीडियम साइज़ की गोभी है, इसको मैंने पीसेस में कट कर लिया है। और ये चार आलू के पीसेस हैं और ये फ्रोज़न मटर है और ये काजू का पेस्ट है और ये दो tablespoon ginger and garlic paste है, दो टमाटर का पेस्ट है और तीन प्याज का पेस्ट है ये। और ये चार हरी मिर्चें कटी हुई हैं। और ये कुछ गरम मसाले हैं, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक स्टार फूल, दो हरी इलायची, चार लौंग और ज़ीरा। जब पैन में तेल गर्म हो जाए तो ये गरम मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे। गरम मसाले को अच्छी तरह से स्टर कर लेंगे। गरम मसाले फ्राई होने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तीन प्याज का पेस्ट। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसका पानी सूखने तक हम इसे पकाना है। अब इसके फ़ौरन ही बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून जिंजर और गार्लिक पेस्ट और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके फ़ौरन ही बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चार हरी मिर्चें कटी हुई, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो टमाटर का paste, one tablespoon salt और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून जीरा powder, one and half tablespoon धनिया powder, one tablespoon Kashmiri red chilli powder, half tablespoon हल्दी पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ फ्रोज़न मटर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आलू के पीसेस और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाला थोड़ा थिक हो गया है, इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक गिलास पानी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे पानी के साथ और मसाले के साथ। और इसे लीड लगा के तकरीबन हमें पकाना है दो से तीन मिनट। दो से तीन मिनट के बाद अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ काजू का पेस्ट और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ गोभी। गोभी को आलू मटर के बाद ही डालना है, नहीं तो इसके फ्लोरेट्स टूट जाएँगे। ध्यान से आलू मटर के बाद ही डालें गोभी को। अब इसमें मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ ग्रेवी के लिए। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे लीड लगा के तकरीबन तीन से पाँच मिनट पकाना है। तीन से पाँच मिनट के बाद गोभी आलू मटर एकदम अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तीन टेबल स्पून फ्रेश क्रीम और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर रही हूँ कसूरी मेथी। अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और इसे मीडियम फ्लेम पे पकाना है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसे लीड लगा के तकरीबन एक से दो मिनट पकाएँगे। एक से दो मिनट दो मिनट बाद गोभी आलू मटर की सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। आपके फैमिली में कोई फ़ंक्शन हो या फैमिली गेट टुगेदर हो तो आप वेज मेन्यू में गोभी आलू मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी रखिए। ये आपके मेहमानों को ज़रूर पसंद आएगी। उम्मीद है आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो। आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ इंशाअल्लाह आपसे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।